हेलो फ्रेंड्स, वंस अगेन स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Earning Funda में। तो आइए आज हम मार्केट के एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं। लाइव मार्केट में अभी आप देख सकते हैं ग्यारह बजकर के छः मिनट हो रहे हैं। आज की डेट है ट्वेंटी सिक्स ऑफ मई। अभी मार्केट की बात करें तो मार्केट जो है 18,400 की स्ट्राइक प्राइस के आसपास ट्रेड करता हुआ हमें नजर आ रहा है। सो अब यहाँ से मार्केट की क्या सिचुएशन बन सकती है, क्या यहाँ से मार्केट बुलिश हो सकता है या यहाँ से मार्केट बियरिश हो सकता है या साइडवेज हो सकता है। इसके लिए हम हेल्प लेने वाले हैं हमारे एडवांस ऑप्शन चेन टूल की, जिसका नाम है इंडेक्स ट्रेडिंग शीट। ये शीट हमने निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों के लिए डेवलप करी है। इस शीट को अगर आप यूज़ करना सीखना चाहते हैं सो इसके लिए हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक दी है। उस व्हाट्सएप ग्रुप पर ज्वाइन हो जाइए, जहां आपको हमारे फ्री वेबिनार की जानकारी मिल जाएगी। आप फ्री वेबिनार पर आकर के इस ऑप्शन चेन को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, कैसे ये काम करता है इसको समझ सकते हैं। सो इस इंडेक्स ट्रेडिंग शीट की मदद से अगर हम जानने की कोशिश करें तो रेजिस्टेंस हमारा कहाँ पर बनता हुआ दिख रहा है, 18,400 के स्ट्राइक प्राइस के सामने देखिए ये रेड कलर के बॉक्स आपको बनते हुए दिख रहे हैं, तो ये हमारा रेजिस्टेंस है। अब रेजिस्टेंस का नेचर अगर हम देखें तो रेजिस्टेंस का नेचर जो है स्टेबल है, रेजिस्टेंस जो है स्ट्रांग है। ये कैसे पता चल रहा है हमें? ये पता चल रहा है ये जो आप परसेंटेज देख रहे हैं ऊपर देखिए, मेरे कर्सर पर फोकस करिए, ओआई का जो परसेंटेज है 25% एंड अबव है, वॉल्यूम का परसेंटेज भी 25% एंड अबव है। इसका मतलब ये जो रेजिस्टेंस है ये अपने आप में स्टेबल है। एक और कारण है, आप देखेंगे ये जो रेड कलर के बॉक्स दिख रहे हैं इसके ऊपर कोई भी ग्रीन कलर का बॉक्स बनता हुआ नहीं दिख रहा है। 450 पर या 500 पर किसी भी प्रकार का ग्रीन कलर का बॉक्स नहीं बनता हुआ दिख रहा है। इसका मतलब रेजिस्टेंस जो है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होना नहीं चाहता है, रेजिस्टेंस जो है वो अपने लेवल पर यानी 18400 पर स्टेबल बना हुआ है। वहीं बात करें सपोर्ट की तो सपोर्ट एट प्रेजेंट पर कहां पर बनता हुआ दिख रहा है, सपोर्ट हमें बनता हुआ दिख रहा है 18300 के लेवल पर। ये डार्क ग्रीन कलर के बॉक्स दिख रहे हैं आपको। अब इनका परसेंटेज देखिए, ओपन इंटरेस्ट का अगर आप परसेंट देखेंगे तो ये 43% के साथ में स्ट्रांग बना हुआ है, यानी 25% एंड अबव है। इसका मतलब ये अपने आप में स्टेबल और स्ट्रांग बना हुआ है। बट वॉल्यूम का परसेंटेज पर जब आप नजर दौड़ाते हैं तो वॉल्यूम का परसेंटेज क्या बोल रहा है कि मैं 25% एंड बिलो हूं, यानी 1.28% हूं। इसलिए आपको जो है 18300 के ऊपर एक लाइट ग्रीन कलर का बॉक्स बनता हुआ दिख रहा है। मतलब वॉल्यूम क्या बोल रहा है कि मैं कमजोर हूं। किस तरफ कमजोर हूं? वॉल्यूम का जो सपोर्ट है वो बोल रहा है मैं कमजोर हूं, मैं शिफ्ट होना चाहता हूं। कहां पर शिफ्ट होना चाहता हूं? 18300 से 18400 के लेवल पर मैं शिफ्ट होना चाहता हूं। तो सपोर्ट क्या बोल रहा है, मैं शिफ्ट होना चाहता हूं। इसका मतलब क्या हुआ कि मार्केट को जो है नीचे से प्रेशर पड़ रहा है, ऊपर जाने के लिए नीचे से प्रेशर पड़ रहा है। अब अगर ये शिफ्ट हो जाता है, ओनली 1.09% का डिफरेंस बचा हुआ है, यहां पर अगर इसकी शिफ्टिंग हो जाती है तो 18400 पर ही सपोर्ट क्रिएट हो जाएगा और 18400 पर ही रेजिस्टेंस क्रिएट हो जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ, जब एक ही स्ट्राइक प्राइस पर सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों क्रिएट हो जाते हैं तो मार्केट क्या करेगा, 18400 के लेवल पर कंसोलिडेट हो जाएगा। और जब 18400 के लेवल पर कंसोलिडेट होगा मार्केट तो इसकी रेंज क्या होगी, रेंज पता करने के लिए अपन को क्या करना है, 18400 के लेवल पर आना है। देखिए ये हमारा कंट्रोल पैनल है, यहाँ पर आना है आपको 18400 के लेवल पर। और यहाँ पर जो लोअर साइड का रिवर्सल पोटेंशियल एरिया है 18354, ये नीचे की तरफ की रेंज रहेगी अगर रेजिस्टेंस और सपोर्ट दोनों 18400 के लेवल पर क्रिएट हो जाते हैं तो। और अपर साइड की जो रेंज रहेगी वो 18409 की अपर साइड की रेंज रहेगी। तो ये रेंज अपन ड्रॉ कर देते हैं मार्केट पर, पाँच सात पॉइंट का बफर रख सकते हैं, थोड़ा बहुत बफर रख सकते हैं आप। तो ये आपकी अपर साइड की रेंज हो गई, लोअर साइड की रेंज जो है 54 के आसपास की हो रही है, तो थोड़ा बहुत बफर रख सकते हैं पाँच सात पॉइंट का, ये लोअर साइड की रेंज हो गई। तो यहाँ पर जो है आपको मार्केट कंसोलिडेट होता हुआ दिखेगा। अब यहाँ से ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन कब मिलेगा, किस कंडीशन पर जो है हमें ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन मिल सकता है। सपोर्ट जो है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट होने की कोशिश कर रहा है, देखिए परसेंटेज और कम हो गया, मतलब सपोर्ट जो है श्योरली ऊपर की तरफ शिफ्ट होना चाह रहा है। अब ब्रेकआउट कब मिल सकता है, जब ये जो रेजिस्टेंस है जो कि 18400 के लेवल पर बन रहा है, ये भी अगर ऊपर की तरफ शिफ्ट होने की कोशिश करे, मतलब सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों बोलें कि हम ऊपर की तरफ जाना चाहते हैं तो ब्रेकआउट मिल सकता है। ब्रेकडाउन कब मिल सकता है, जब ये जो सपोर्ट है जो 18400 पर क्रिएट हुआ है ये वापस से शिफ्ट हो जाए, कहां पर शिफ्ट हो जाए, 18300 पर, यानी सपोर्ट जो है वो 18400 से शिफ्ट होकर के 18300 पर या बिलो के लेवल पर आ जाए तो फिर ब्रेकडाउन मिल सकता है। तो इस प्रकार से इस option chain, advance option chain की मदद से जो है आप बेहतरीन ट्रेड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, मार्केट की रेंज को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, मार्केट का पॉइंट ऑफ रिवर्सल आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो अगर आप इसे सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर हमने लिंक दी है, वहां से आप हमारे FREE WEBINAR पर ज्वाइन कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद my dear friends, thank you, thank you very much.